Hello guys, welcome back to my channel pharma care. आज हम बेसिकली पढ़ने वाले हैं TRICKS एंड uh, जो टूल्स होते हैं फार्मास्यूटिकल JURISPRUDENCE के अंदर, जो ए uh, से लेकर वाई तक जो भी शेड्यूल आते हैं उनके हम TRICKS एंड टूल्स पढ़ने वाले हैं कि किस तरह हम रिमेंबर कर सकते हैं। uh, जो स्टूडेंट्स होते हैं उनको बहुत प्रॉब्लम होती है इनको याद करने में, तो उनको आज हम देखने वाले हैं कि TRICKS एंड टूल्स कौन-कौन से होने वाले हैं। सबसे पहले जो हमारा जो शेड्यूल आता है वो होता है ए। ए को हम रिमेंबर कर सकते हैं, याद कर सकते हैं एप्लीकेशन से, मतलब apply A for application, A word पहले आ रहा है एप्लीकेशन। तो एप्लीकेशन हमें चाहिए होती है जब हम शॉप खोलते हैं तो उसके लिए हमें लाइसेंस चाहिए होता है, तो उसके लिए जो एप्लीकेशन चाहिए होता है वो शेड्यूल ए में आता है। उसके बाद जो सेकंड में आता है बी, बी पी, बी पी मतलब कि जो हम ड्रग्स रखेंगे शॉप के अंदर, दुकान के अंदर जो ड्रग्स रखेंगे उसकी टेस्टिंग होगी, तो उसके लिए जो फी लगेगी, फी लगेगी वो हमारी बी शेड्यूल के अंदर आएगा। सी और सी वन जो होते हैं वो बिल्कुल सिमिलर होते हैं, बस एक डिफरेंस होता है, एक में होता है Parenteral के लिए, एक होता है नॉन Parenteral एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। जो भी ऐसे ड्रग्स जो Parenteral के लिए आएंगे वो सी के अंदर आएंगे और जो नॉन पेरेंटल्स आएंगे वो सी वन के अंदर आएंगे, बस डिफरेंस यही है, एक में होता है Parenteral, एक में होता है नॉन Parenteral। इसमें एग्जाम्पल्स आप देख सकते हो कि पेरेंटल्स में हम एंटीबायोटिक्स दे सकते हैं, विटामिन्स दे सकते हैं, बैक्टीरियोफाजेस जो आ, होते हैं, सर्जिकल ड्रेसिंग्स दे सकते हैं, ऑप्थेल्मिक प्रिपरेशंस होते हैं, वो हम Parenteral के थ्रू दे सकते हैं, मतलब सीधा अंदर डाल सकते हैं। और नॉन पेरेंटल्स जो होते हैं हम सीधा टैबलेट वगैरह ही लेंगे हम, क्या डिजिटलिस की ड्रग्स जो होगी, एरगट की ड्रग जो होगी, एड्रेनलिन की जो होगी, फिश ऑयल होगी, वो, वो जो वो होंगे जो नॉन Parenteral ही होंगे वो, और हार्मोनल प्रिपरेशंस होती हैं वो भी नॉन पेरेंटल्स होते हैं। जो डी होता है और जो के होता है उसमें क्या डिफरेंस होता है, डी के बाद ई आता है, वैसे के और उसमें जो सिमिलर बन रहे हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। डी में क्या होता है, ऐसे ड्रग जो, जो इंपोर्ट क्या होता है, इंपोर्ट होता है बाहर से लाना, बाहर से जो भी ड्रग आ रही है उनके लिए कोई भी हमें क्या नहीं चाहिए, परमिशन नहीं चाहिए, उसको बोलते हैं डी। और ऐसे ड्रग जिनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए कोई परमिशन नहीं चाहिए, एग्जेम्प्टेड मतलब कोई परमिशन नहीं चाहिए, कोई मंजूरी नहीं चाहिए किसी से भी, वैसे ड्रग को, वैसे ड्रग जो होते हैं वो के के अंदर आते हैं। के डी, के डी, के डी त्रिपाठी होती है ना, उससे हम रिलेट कर सकते हैं के डी, के डी। तो जो ड्रग जिनकी इंपोर्ट के लिए हमें कोई मंजूरी नहीं चाहिए वो होता है डी के अंदर। जो ऐसे ड्रग जो जिनकी मैन्युफैक्चरिंग के लिए हमें कोई मंजूरी नहीं चाहिए या मतलब कोई परमिशन नहीं चाहिए, तो उनको हम के के अंदर आते हैं। के डी, के डी त्रिपाठी से हम याद रख सकते हैं इसको। ई, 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 ई मतलब अगर किसी चीज, अगर किसी बच्चे को कांटा लग गया तो वो रोएगा ना, रोता है तो उसको मतलब पॉइजन लग गया है, पॉइजन लग गया है मतलब ई।
तो उसमें ई में पॉइजन में जो आते हैं वो ई वन के अंदर आ जाते हैं, जो कि हमारे आयुर्वेद, सिद्धा और यूनानी सिस्टम्स के अंदर जो भी ड्रग आते हैं जो कि पॉइजन होते हैं वो ई वन ड्रग के अंदर आते हैं। इसको रिमेंबर कर सकते हैं, कोई भी बच्चा होगा अगर उसको कांटा लगेगा तो रोएगा, रोएगा क्यों? क्योंकि वो उसके अंदर अगर कांटा है तो उसके अंदर पॉइजन होगा, पॉइजन जो भी पॉइजन ड्रग होंगे वो ई वन के अंदर आएंगे। अगला हमारा शेड्यूल आता है एफ एंड एफ वन। कोई भी प्रोडक्ट होता है उसका सबसे पहले क्या होता है, प्रोडक्शन होता है, उसके बाद टेस्ट होती है, उसके बाद स्टोरेज होती है, उसके बाद पैक करते हैं, उसके बाद लेबल करते हैं और उसके बाद भेज देते हैं, ठीक है। ए, तो एफ और एफ वन में ऐसे ड्रग आएंगे जो कि बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स जो होते हैं, जो स्पेशल प्रोडक्ट्स होते हैं, उनकी प्रो, जो प्रोडक्शन होती है, उनकी टेस्टिंग होती है, स्टोरेज देखते हैं, उसमें पैकिंग और लेबलिंग हम देखते हैं कि उनकी ठीक है या नहीं है। तो एफ और एफ वन में देखते हैं ये चीज़ें, ठीक है। उसके बाद एफ टू जो होते हैं, एफ थ्री आता है, उसके बाद एफ ओ, एफ एफ आता है। तो मतलब एफ मतलब एक वर्ड याद रख सकते हो, फ्रूट, फल फ्रूट जो होते हैं उसके लिए क्या होगा, फल फ्रूट किसके लिए होता है, खून बढ़ाने के लिए होता है, खून बढ़ाने के लिए होता है। तो अगर आ, खून की कमी होगी या फिर आपका खून ज़्यादा बह जाएगा, अगर चोट लगी तो ज़्यादा बह जाएगा, तो उसके लिए कर, क्या करनी पड़ेगी हमें, सर्जिकल ड्रेसिंग करनी पड़ेगी। तो एफ टू में क्या आ गया, सर्जिकल ड्रेसिंग। एफ थ्री में क्या होगा, अगर बाई चांस बच्चे को अगर जो बच्चे का अम्बिलिकल कॉर्ड होता है वो अगर टूट गया तो उसमें से खून निकलेगा, तो उधर क्या लगाएंगे हम, अम्बिलिकल कॉर्ड लगाएंगे, मतलब अम्बिलिकल टेप्स लगाएंगे ताकि खून ना निकले। और एफ एफ मतलब दो एफ आ रहे हैं, मतलब दो आंख समझ लो इनको, मतलब हमें आंखों के लिए, आंखों की रोशनी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फ्रूट लेने पड़ेंगे। तो उसके लिए आंखों के लिए ऑप्थेल्मिक हम रिमेंबर कर सकते हैं, याद कर सकते हैं इसको। उसके बाद आता है जी एंड एच। जी और एच में एक डिफरेंस आता है कि जो जी में आता है कि ऐसे ड्रग्स या फिर ऐसे सब्सटेंस जो मेडिकल प्रोविजन में ही यूज करना है, जो मेडिकल प्रोविजन के ही अंडर यूज करना है, बिना उसके जो भी मेडिकल सुपरविजन नहीं होगी उसकी, तो वो यूज नहीं करेंगे ड्रग्स को। और एच ऐसे ड्रग होते हैं जो मेडिकल प्रैक्टिशनर जो होता है, हमारे डॉक्टर्स होते हैं, वेटनरीज होते हैं, जो भैंसों के डॉक्टर होते हैं, या फिर एलोपैथी के डॉक्टर जो आर जो वो आरएमपी होते हैं, मेडिकल प्रैक्टिशनर्स जो होते हैं, उनके अंडर ही वो ड्रग्स सोल्ड सोल्ड होने हैं। मतलब वो उनके बिना ड्रग्स जो फार्मासिस्ट होता है उनके बिना तो ड्रग दे ही नहीं सकता। एच होते हैं, कोई भी आप वो बॉटल देखोगे या फिर आपकी जो टैबलेट्स होते हैं उनके पीछे लिखा होगा as per the schedule H. कभी भी देखना जो पीछे होगा रेड कलर के, रेड कलर के जो पॉइंटर होता है उसमें लिखा होगा आपका कि as per the schedule H. कोई भी ड्रग अगर फार्मासिस्ट बिना उसके प्रिस्क्रिप्शन दे रखा है तो उसको जुर्माना हो सकता है, उसको जेल हो सकती है अगर वो शेड्यूल एच में है ड्रग तो। अगला आता है जे। जे मतलब जुगाड़। जुगाड़ से हम इस डिजीज को ठीक नहीं कर सकते, तो इसको हम जुगाड़ से याद कर सकते हैं कि ऐसे कोई भी डिजीज जो हम जो प्रेजेंटली मार्केट के अंदर है उनसे हम ठीक नहीं कर सकते, जैसे कैंसर हो गया, एड्स हो गया, उनको हम ट्री, ट्रीट नहीं कर सकते, सिम्टम्स हम हटा सकते हैं। तो जुगाड़, जे से जुगाड़ याद कर, याद कर सकते हो। अगला जो हमारे आता है एम। एम से याद कर सकते हो, M for manufacturing, M M M M, ठीक है। गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस इसमें आते हैं, मतलब जो मैन्युफैक्चरिंग, मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या-क्या जरूरत पड़ती है वो सारी एम के अंदर आएंगे। जैसे मैन्युफैक्चरिंग हो गया, मैन्युफैक्चरिंग के लिए मैन्युफैक्चर मतलब मैन्युफैक्चर तो करना पड़ेगा पड़ेगा, प्रीमिसेस भी चाहिए होगी, मतलब कहाँ पे हम उसको मैन्युफैक्चरिंग करेंगे, वेस्ट डिस्पोजल अगर बनेगा तो उसमें से वेस्ट भी निकलेगा तो वेस्ट कहाँ पे फेंकेंगे, रिक्वायरमेंट्स क्या होगी मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, और हमें क्या करना है, इक्विपमेंट भी चाहिए होंगे, तो वो सारी मैन्युफैक्चरिंग, एम फॉर मैन्युफैक्चरिंग याद करना है, और मैन्युफैक्चरिंग के लिए क्या-क्या जरूरत पड़ेगी वो सारी चीजें एम के अंदर आ जाएगी। उसके बाद आता है एम वन। एम मैन्युफैक्चरिंग होम्योपैथिक के लिए क्या होगा वो एम वन में आ जाएगा। एम टू के लिए कॉस्मेटिक्स में क्या, मैन्युफैक्चरिंग के लिए कॉस्मेटिक्स में क्या जरूरत होगी वो एम टू के अंदर आएगा। और एम थ्री क्या होगा, मेडिकल डिवाइसेस। तो इसको M one, M two, M three को हमें याद रखना है H C M, hydroxy H C M, H M C याद करना है, हाइड्रोक्सी मिथाइल सेल्यूलोज, ठीक है। हमारा एक थिकनिंग एजेंट होता है हमारा उसमें, तो उसमें हम याद कर सकते हैं H M C, H M and C, H for homeopathic, M for medical devices and C for cosmetic. Hydroxy methyl cellulose याद रख लेना है। वन वाला एम वन वाला होम्योपैथिक आ जाएगा, एम टू वाला आ जाएगा कॉस्मेटिक एंड एम थ्री वाला आपका मेडिकल डिवाइसेस। उसके बाद आता है एन। एन बेसिकली क्या होता है कि कोई भी हमें क्या चाहिए होता है, अगर हमें जो दुकान चाहिए होती है, मतलब शॉप चलानी होती है, तो बेसिक रिक्वायरमेंट्स क्या होते हैं, जो मिनिमम टू मिनिमम क्या होगी, हमें क्या हो गई, दवाइयाँ चलानी पड़ेगी, लाइसेंस देखना पड़ेगा, आपका जो कैपिटल होता है मतलब पैसा चाहिए होता है, ये बेसिक रिक्वायरमेंट्स है। तो वो मिनिमम रिक्वायरमेंट्स एक छोटी सी pharmacy को चलाने के लिए वो होती है, उसमें जो भी जरूरत पड़ती है वो एन के अंदर आ जाती है।
उसके बाद आता है O O D O D O D O D car होती है ना, वो याद रख सकते हैं। O for O schedule and D for disinfectant, इसके लिए हम O D O D O D ऐसे याद कर सकते हैं। पी क्या होता है, P and P one, P से ही याद करना है, पी से पीरियड, पी से पैकिंग, मतलब ऐसे कोई भी रेगुलेशन रिगार्डिंग लाइफ पीरियड जो हमारे होते हैं, लाइफ पीरियड या फिर स्टोरेज कंडीशंस जो हमें चाहिए होते हैं, लाइफ पीरियड, किसी भी ड्रग की life period, P for life period, P for packing, package size कितना होना चाहिए ड्रग्स का, तो वो हम क्या करेंगे, P period and P for packing. उसके बाद आता है क्यू। क्यू से हम क्या कर सक, याद कर सकते हैं, क्यू फॉर क्वीन। क्वीन का जो वो होता है क्राउन होता है, ताज होता है जो, उसके अंदर क्या होते हैं डिफरेंट डिफरेंट कलर्स के हीरे मोती लगे रहते हैं, तो उसके अंदर हम क्या कर सकते हैं याद, डाइज, कलर्स, ये हम याद कर सकते हैं, डाइज एंड कलर्स, ठीक है। ऐसे जो रानी होगी हमारी, क्वीन होगी, वो उन्हीं हीरे और जो डायमंड्स होंगे, जो गोल्ड होगा उसके अंदर वही ड्रग्स या वही कलर्स लगवाएगी जो उसको परमिटेड होंगे, मतलब वो जो मंजूरी देगी, ऐसे डाइज या ऐसे कलर जो हमें परमिटेड होंगे वो हम क्यू से याद कर सकते हैं। अगला जो हमारा शेड्यूल आता है वो होता है R and R one. R for rubber याद कर सकते हो, आर फॉर रबर, रबर में क्या होता है, रबर से बनता है कॉन्डम। कॉन्डम क्या, कॉन्डम क्या होता है, मेडिकल कॉन्ट्रासेप्टिव होता है, मेडिकल डिवाइस होता है, तो इससे हम याद कर सकते हैं आर और आर वन को, ठीक है। उसके बाद आता है एस। एस शेड्यूल में आता है S for cosmetic, cos cos cos, S आ रहा है ना, S for cosmetic and toiletries, ठीक है। उनमें हमें देखना है कि जो मैन्युफैक्चर है उसमें हमें कॉस्मेटिक और टॉयलेटरीज के जो स्टैंडर्ड्स हमें रिक्वायरमेंट है, उनकी स्टैंडर्ड्स क्या रिक्वायरमेंट है, वो मैन्युफैक्चरर्स को देखना पड़ेगा। Bureau of standards, bureau of Indian standard से मैच करना पड़ेगा कि रिक्वायरमेंट्स कौन-कौन से चाहिए कॉस्मेटिक और टॉयलेटरीज के लिए, वो होंगे एस के अंदर। टी आता है कि जो हमारी आ, क्या रिक्वायरमेंट है फैक्ट्री के अंदर, प्रीमिसेस के अंदर, फैक्ट्री प्रीमिसेस के अंदर, फैक्ट्री जो बाउंड्री है फैक्ट्री के अंदर या फिर मैन्युफैक्चर के अंदर, जो हमें जो आयुर्वेदिक की फैक्ट्री होती है या सिद्धा की फैक्ट्री होती है या यूनानी के जो प्रोडक्ट्स बनते हैं जिनके अंदर, उन फैक्ट्रीज के अंदर क्या ज़रूरत है, क्या उनके मैन्युफैक्चरर्स के अंदर क्या मैन्युफैक्चर करने के लिए क्या ज़रूरत है, वो टी के अंदर आते हैं। यू और यू वन को हम याद कर सकते हैं, रिकॉर्ड्स, यू वन होता है ड्रग्स का रिकॉर्ड रखना है और यू वन होता है जो कॉस्मेटिक्स है उनका रिकॉर्ड्स रखना पड़ेगा हमें। यू और यू वन ये याद रखने हैं। वी, वी से हम याद कर सकते हैं कि जब भी किसी को पेटेंट मिलता है या प्रोपाइटरी मेडिसिन का पेटेंट मिलता है तो वो विक्ट्री साइन दिखाता है वी, ठीक है। तो उसके लिए स्टैंडर्ड्स जो होते हैं पेटेंट के लिए या प्रोपाइटरी के लिए वो वी के अंदर आएंगे।
डब्लू डब्लू जेनरिक जो भी ड्रग जेनरिक नेम्स के अंदर ही आएंगी वो डब्लू के अंदर आएंगी। एक्स एक्स फॉर डेंजर होता है, तो उसके अंदर हमें वो ड्रग होती हैं कि हैबिट फॉर्मिंग, साइकोट्रोपिक या ऐसे कोई भी ड्रग जो मिसयूज कर सकते हैं या एडिक्टिव पर्पस के लिए हम यूज कर सकते हैं, उसको एक्स के अंदर आते हैं। मतलब एक्स फॉर डेंजर याद रखना है, ठीक है। डेंजर मतलब हैबिटरी या फिर ऐसे कोई साइकोट्रोपिक जो ड्रग्स होते हैं या फिर जिनका मिसयूज कर सकते हैं हम कोई भी बंदा। और लास्ट जो आता है हमारा वो होता है वाई। वाई सबसे लास्ट में है, तो मतलब हमें ड्रग जो बनता है हमारा, जो उसका सबसे लास्ट में क्या होता है, क्लिनिकल ट्रायल्स तो होते हैं। जब मार्केट में हमें निकालना होता है मार्केट में, तो हमें सबसे पहले क्लिनिकल ट्रायल करने पड़ते हैं, तो वो हो जाएगा वाई। वाई फॉर सबसे लास्ट में वाई है, तो उसलिए हमें क्लिनिकल ट्रायल्स करने पड़ेंगे, लास्ट में क्लिनिकल ट्रायल्स होते हैं, तो इसके लिए हम क्लिनिकल ट्रायल्स वाई के अंदर आ जाएंगे।